क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले में अनुसूचित जाति की सर्वाधिक जनसंख्या है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इंदौर जिले में है अनुसूचित जाति की जनसंख्या सर्वाधिक। नेक्स्ट हमारा, कांग्रेस का राष्ट्रीय अधिवेशन उन्नीस सौ उनचालीस में कहाँ आयोजित हुआ था? तो त्रिपुरी के अंदर आयोजित हुआ था कांग्रेस का राष्ट्रीय अधिवेशन। नेक्स्ट हमारा, मध्य प्रदेश विधानसभा भवन का नाम है, तो इंदिरा गांधी विधानसभा भवन है मध्य प्रदेश विधानसभा का नाम है। नेक्स्ट हमारा, मध्य प्रदेश में जलोढ़ मिट्टी का क्षेत्र कौन सा है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उत्तरी पश्चिमी भाग है जलोढ़ मिट्टी का क्षेत्र। नेक्स्ट हमारा, मध्य प्रदेश के निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर बहती है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। मतलब चंबल, नर्मदा और केन, ये तीनों नदियां ही उत्तर से दक्षिण दिशा में नहीं बहती है। नेक्स्ट नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा नगर चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है? तो महू नगर बसा हुआ है चंबल नदी के किनारे पर। नेक्स्ट नंबर, मध्य प्रदेश की उर्मिला परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य के संयोग से बनी है? तो उत्तर प्रदेश राज्य के सहयोग से बनी हुई है उर्मिला परियोजना। नेक्स्ट हमारा, मध्य प्रदेश में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? तो 30 अप्रैल 1977 ईस्वी में लागू हुआ था राष्ट्रपति शासन। नेक्स्ट हमारा, ध्रुपद संगीत का जन्म मध्य प्रदेश के किस नगर में हुआ था? तो ग्वालियर नगर में हुआ था ध्रुपद संगीत का जन्म। नेक्स्ट हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा शहर मालवा के पठार में बसा हुआ नहीं है? तो जबलपुर शहर मालवा के पठार क्षेत्र में नहीं बसा हुआ है। इसके अलावा विदिशा, धार और इंदौर, ये तीनों ही शहर मालवा के पठार क्षेत्र में बसे हुए हैं। नेक्स्ट हमारा, मध्य प्रदेश का सर्वाधिक भाग किस रेलवे जोन में लाभान्वित होता है? तो मध्य रेलवे जोन से सबसे ज़्यादा प्रभावित लाभान्वित होता है मध्य प्रदेश का भाग।
नेक्स्ट हमारा मध्य प्रदेश का भौगोलिक क्षेत्रफल कितने वर्ग किलोमीटर है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है मध्य प्रदेश का भौगोलिक क्षेत्रफल। नेक्स्ट हमारा स्वच्छता ही सेवा अभियान की शुरुआत हुई तो 15 सितंबर 2018 में शुरुआत हुई थी स्वच्छता ही सेवा अभियान की। नेक्स्ट हमारा हाल ही में भारी जल बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यू कामाची मुरली को नियुक्त किया गया है भारी जल बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में।